प्रमोच शुकला जी, सुमान शुकला जी राधा वल्लव शीह रिवेंच पुजेश सी सद्गुर्दे भागान, आपके चरणों में कोटी-कोटी पढ़ाओं गुर्दे भागान, कभी-कभी संसारिक परिष्टितियां ऐसी हो जाती हैं कि इस दे के समंदों की चिंता ही सताती रहती है भजन की एकागरता में बादा उत्पन करती है, महराज जी, कृप्या महरा अश्न करें जीव का इस वभाव है, क्यों आहंकार नहीं त्याक पाता, सबसे बड़ी बात है, अचा आपके चिंता करने से क्या हो जाएगा, आप कुछ समाल लेंगे क्या, आप अपने एक रूम को भी नहीं समाल सकते हैं, अगर वो गिरना चाह रहा है, समय आ गया है, वो गिर आप न उसे लगा सकते हैं, न रोक सकते हैं, तो आप एक बहुत छोटी बात है, कि आप अपने सरीर के एक रूम को भी सुरक्षा नहीं दे सकते हैं, तो आप परिवार की क्या सुरक्षा कर लेंगे, आप किसी की क्या सुरक्षा कर लेंगे, बतलब आप असमर्थ हैं, तो कि musi शर्वशमर्थ प्रभु उनके भरोश्योंपнозा उव आसको और वह सकते हैं यह उद्म सरीर हो प्रहू को शामर्पित भावनنت करें घलाई-चाथ-शम पदा तुम्हारी मैं सेवक समेट-शुतनारी हे मुआ अब आप जानों। आप देखो तो आपको जब कभी किसी की चिंदा हो, तो प्रभू की तरफ देखो, कि नात इस शरीर से इसका ये संबंध है, मेरी तो शामर्त नहीं, पर इच्छा है, ये सुखी रहे, स्वस्त रहे, चावे बच्य हो, द्यूर्श ते हो, नाते हो, प्रभ जी से कहेंगे कि सिरी जी ठीक है जैसे भी है पर है तो आपके न अब आप समालो आप देखो ऐसे आप भी जो आप से जुड़े हैं जहां आपका मन जुड़ा है तो आपको उनकी सारी की सारी चिंता इनके चरणों देदेंगे प्रभु आप देखो और वो शब्स्वास करो कर ना करो चिंतन करो भजन करो उसी से सठीक हो जाएक। कई बार हमने सतसंग में सुझाओ नामजी के भगते ग्रेष्त तो सतसंग और भजन के प्रभाव शुन को एक दिन लगा कि अब बेरा जीवन बेर्थ संसार में जाराब में विरक्त होकर भगवान का भजन करूंगा तो सास्त्र की बयात आई कि आप तो ब्याह कर चुके हैं और नोजात सी सुबच्चा भी था क्या करूं तो पतिनी शुनों ने का देखो हमारा निश्चे हो गया है अब हम भगवान का भजन विरक्त होकर करेंगे आप पतिनी इसलिए आप से हम कहते हैं कि यदि आप चाहो तो हमारे साथ चल सकती हो और अगर आप ना चाहो तो इस सारी संपति घर परिवार सब आपका मुझे जाने दो तो उनका मुझे संपति सब नहीं चाहें मैं आपके साथ चलूंगग तो बहुत आपने साथ कुछ ने ले चलना होगा मतब कुछ नहीं तो कुछ नहीं उनका ठीक है पर उन गोद में अपने बच्चे को ले अप चल दिया जब काफी दूर चली तो बच्चा लेकि चलने में पीछे हो जाते है तो पीछे मड़ को देखा उनका हाथ, गोद में क्या है उनका बच्चा, तुम कहा हमने कहा तो कुछ नहीं लेना है, तुम क्यों ले ya, तुमने आफि नौजाथ बच्चे को कैसे छोड़ दे, चीटा बहुत से टेंज, वो ले देखा है इनका पालन पूशन कौन कर रहा है, तुम करते हो, छोड़ यहीं छोड़, आगर मेरे साथ चलना है तो बच्चे को छोड़, छोड़ दिया, ऐसे ही जंगल में अब मा तो मा होते हैं न, ठीक पती के आग्या के अनुशार भजन, पर उनके हरदय में एक टीस होती, कि कभी कोई मुझे सूचना देते कि क्या हुआ होगा मेरे बच्चे का, उनके मन में था, कम से कम बारा वर्ष हो गए, पर उनके मन की वो पीरा नहीं गई, कि एक बार तो म बात में यटकी हुई है, बोले चलो, तो बारा वर्ष में बाहर लोगे सबैसे बढ़ गए थे, तो पहचान में नहीं आए, गाओं के बाहर रुके, गाओं के लोग उदर से जो जाय तो बुलाया, बोले भाया, यहां एक सोजाजी रहते थे, आप जाना, बोले हाँ, बहुआन की कृपा देखो, वो अपने बताने लगा, बहुआन की कृपा देखो, राजा जो है, सोजाजी का बड़ा आदर करते थे, तो जब सुना कि सोजाजी चले गए, तो राजा ने अपने शेनिकों को भोजा कि एक बार उनको रोको हम बात करेंगे, तो वो तो मिले नहीं पर रास्ते में लड़का मिल गया, और राजा के लड़का नहीं होता था, उनका ऐसे भक्त का बालक हमें मिल गया, तो इसको हम गोद लिते हैं, बोले वो आज बारा वर्स का राज कुमार है, पत्ति इसका चलो सिदे आस, बोले समझ गई, तुम चाहे, जितना कमाती जितना हम कमाते हैं, वो उतला नहीं प्राप्त कर पाता, और भगवाल के सारे छोड़ दिया, तो राज को बार बला बैटा है, तो हम अगर अपनी चिंता खुद ढोएंगे, तो परेशाल हो जाएंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे, तो अगर अपनी चिंता चिंता मनी रहती है, सुक बुद्धी बनी रहती है, सत्संग में हम जो प्रारम करते हैं, तो तीन बाते करते हैं, किसका है? आँ, तीन बाते करते हैं, पहले करते हैं, भगवान की बात को शुर्धा विश्वास पुरुवक शुनो, फिर दूसरी बात करते हैं, महात्वपुर्ण रख बहाव रख करके मनन करो फिर तीसरी बात करते हैं से जीवन में उतारो तो आप करते हैं सुनते हो समझते हैं तीसरी बात नहीं है उतारना तो मलिंता भोगों की प्रति जो आकर्शन है वो हमें लगता है अच्छा है सुख है जैसे किसी को साप काट खाए न जहर चड़े तो गाउं में उसकी पहचान की जाती थी नीम की पत्ति खवाई जाती थी कैसी लग रही है मीठी तुरंत उपचार करो जहर चड़ गया है भगवान ने और शंत महापुरुषों ने अनुभो किया है संसार कैसा है दुख खाले अम दुख यून यहा अपने कैसा लग रहा है म अच्छा जहर चड़ गया माया का उतरवाओ फटा फट उतरवाओ नहीं तो जहर चड़ गया है यह मार देगा बिस चड़ गया है अग ऑगा अगल बंदक संसार में सुख भास रहा है वो भगवान ही है का दूसरा कोई नहीं है पर हमारे इंदर यह इस्तिती नहीं है ना तो हमने भगवाण नहीं देख पाथे. सही माने में जहां कुछ आकर्षन है भगवाण जैसे आपको पत्नी से बहुत प्रेम है, बहुत सुंदर है, सुशील है, सजन है. आप बहुत प्यार करते हैं. लेकिन पत्नी को नहीं करते हैं। उसमें बशे भगवान को प्यार करते हैं उसको जला देते हैं उसके पात बैठना आपको भैवीत कर देगा तो उसी पतनी से तो तुम प्यार कर रहे थे अब दो-चार लोग के वो जो थी वो तो चली गई सनसार में तो यांत में अगर जां जायोगे तो कहीं संसार कुछ और आये नहीं भगवान이야 और आपको सब्सक्राइगाँ है तो देखो, आपने कितना भी प्यारा हो, हम उसे जला देते हैं, कितनी दुरदशा करते हैं उस सरीर की, जला देते हैं, गाड देते हैं, फेक देते हैं, कोई मतलम ने, के हो, मर गया, कौन मरा, कौन मरा, जिसको तुम देख रहे हैं तो सामने, और जिसको कभी जाना नहीं, द प्रभू का ही हो रहा है यह तभी दूर होगा जब हम प्रभू में भाव कर लेंगे। सुख्ध तो भगवान में है पर वो समझ में तभी आएगा जब थोड़ा भजन और बढ़ाए। बढ़ाओ जब हमारे नेत्र पवित्र होंगी तो हमारे समझ में आ जाएगा। विनोत त्रिवेदी जी जैपूर से राधा वल्लव शीहर इवेंश परम पूजे सीद्ध सद्गुरु देभगान आपके चरणों में कोटी-कोटी प्रणाम महराजी आपकी अहेत्व किर्पा से सुभा की सेवा वानी पाथ वह पूजन कर लेते हैं कोई बात ने किसका है हाँ कोई बात ग्रेश्थी में घर में और कोई इस नहीं है अच्छा है संतोष ना होना अच्छा है पर ग्रेश्थी के कार्यों में इसलिए फिर नाम प्रधान जीवन रहना चाहिए चलते प्रते नाम आपके कर्पा से में अगर वह अश्टे आम सेवा को देखे रुमाल्वापनों करीमियों कोई किशान है कोई व्यापारी है अब शब शमय कैसे दे सकता है तो वह भी भग अगर घर में कोई है तो मध्यान में उनको शैन करा दे और फिर एक दो गंटे बाद उत्थापन कर ले अगर नहीं भी करता तो आप भाव से वहां जहां हो वहीं से कर लो थोड़ी दिर भाव मतलब एक-दो मिनट में ही भाव किया इम अपने ठाकुजी स्रीजी को शैन करा दिए घंटा डिर घंटा बाद फिर उत्थापन करा दिए और मानशिक भोग लगा दो भाव में की लड़ू है मीठा है जल है भोग लगा दिया भावना इसके बाद शाम के जाओ फिर अच्छे से भोग लगा दो रोटी डाल सब्जी जो भी है भोग लगा प्रवा दिया कोड़ा दूद को भूग लगा पिर शैन करा दियारती करके वह जाएगा सिरी जी जानती है कि आप बेवार की सेवा में हो और नाम जब करते रहो ठीक है इसी से